आज जो है हम एक ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर जो है वो बताएंगे, जिसके ऊपर दिल्ली में कोई भी जो है इस पे अपनी कंप्लेंट भेज सकता है कि अगर व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे या किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कोई ऐसा मैसेज भेजता है जिससे कि कम्युनल डिसहारमोनी हो सकती है, दो समुदायों के बीच में दुश्मनी की भावना आ सकती है, ऐसा पोटेंशियल वो रखता है मैसेज, तो उसकी कंप्लेंट जो है कोई भी जो है दिल्ली विधानसभा की समिति को कर सकता है। तो उसका ईमेल आईडी आज जो है वो बन गया है, वो है D V S committee at Delhi dot G O V dot in. D V S जो है दिल्ली विधानसभा से बनता है, D V S committee at Delhi dot G O V dot in. और इसका एक व्हाट्सएप नंबर है जिस पे आप स्क्रीनशॉट भेज के भी कंप्लेंट कर सकते हैं, eight nine five double zero double zero nine four six. ये दो माध्यम हैं जिस पे कंप्लेंट की जा सकती है। <clears throat> और कमेटी के आज <clears throat> सदस्यों ने कई सारे सुझाव दिए और उसमें एक सुझाव ये आया कि इन दो नंबरों की <clears throat> इन दो माध्यमों की ईमेल आईडी और इस फोन नंबर की जो जानकारी है वो जनरल पब्लिक को हर तरीके से दी जाए, चाहे वो अखबारों के अंदर एडवर्टीजमेंट हो, रेडियो जिंगल हो, एस एम एस हो, मास एस एम एस हो, होर्डिंग्स हो, यूनिपोल्स हो, सरकारी buildings, schools, colleges, hospitals, I S B T, railway stations, हर तरीके के जगहों पे होर्डिंग्स लगा के जो है इसकी जानकारी दी जाए और धार्मिक स्थानों पे भी इसकी जानकारी देने के लिए होर्डिंग्स वगैरह लगाए जाएं। एक और बहुत अच्छा सुझाव हमारे आ, सदस्य जी ने दिया, अजय जी ने, आ, कि एक वो इलाका जहां पे कुछ दिनों पहले दंगे हुए वो ज़्यादातर जो है छह विधानसभाओं से संबंधित है, तो उन छह विधानसभाओं के छह के छह विधायक और वहां के रिलीजियस लीडर्स, जो भी धार्मिक वहां पे गुरु हैं और जिनकी लोग बात सुनते हैं, उन लोगों की एक वहां पे पीस मीटिंग, शांति मीटिंग बुलाई जाए ताकि लोगों के अंदर शांति और सौहार्द का संदेश दिया जाए। और अभी कमेटी ने तय किया है कि पांच तारीख को यानी कि बृहस्पतिवार को ये मीटिंग रखी जाएगी। मीटिंग में इस बात की भी चिंता जताई गई कि होली जो है दस तारीख की होली है और कई बार ऐसा देखा जाता है कि त्योहारों के आसपास, चाहे वो किसी भी धर्म के त्योहार हों, उसमें जो है थोड़ा कम्युनल टेंशन जो है वो बढ़ती है। तो इसी को देखते हुए कोशिश की गई है कि होली से पहले और फ्राइडे की मीटिंग जो है, फ्राइडे की जो नमाज होती है आ, उससे पहले जो है पांच तारीख को एक धर्म गुरुओं के साथ हमारे छह के छह विधायक जो है वो बैठे और पीस कमेटी की तरफ से आ, हम लोग उसके अंदर हिस्सा लेंगे और उसके अंदर एक शांति का संदेश जो है इस पूरे के पूरे इलाके के अंदर दिया जाए। और भी कुछ आ, जो फैसले किए गए हैं जो खास तौर पे आ, होली से संबंधित हैं, आ, जिसके लिए पुलिस को अलर्ट करने की बात है, फायर ब्रिगेड्स को अलर्ट पे रखने की बात है और कई सारी जो आ, जानकारियां और जो डिस्कशंस हुए हैं उसके लिए भी हम अलग अलग अथॉरिटीज़ से इसके लिए बात करेंगे। और इस पीस कमेटी के अंदर, इस पीस की जो मीटिंग है इसके अंदर हम दिल्ली पुलिस के कमिश्नर साहब को भी इसके अंदर बुलाएंगे ताकि जो है बड़ा संदेश जो है उस इलाके में जा सके।